आज भारत के हैं गाउं से आवाज उठाती है नारी आज भारत के हैं गाउं से आवाज उठाती है नारी बाधिनिकी ये नहार सुनकर तंपित है दुनिया ताई शोशित पीडित वार उपेख्षित सदियों तक अन्याय सहे नारी जीवन कथा रथा कि मौन रहे ना कुछ भी कहें मैल हो रही तदके मज के मिर्मल जलती खार बहें नारायन का रूप कहां और कहां ये अबला बेचारी बाधिनिकी ये नहार सुनकर तंपित है दुनिया ताई कजली पड़दा लिखना जाने दाजनीती भी हाथ दरे चत्वा चत्वा उसका पती आलसी खटिया पे आराम करे उपस्थित सभासदो हमारी पार्टी शुरू से ही नारी के सम्मान के लिए लड़ी है इसलिए आरक्षन जैसी सीजों की जरुरत हमें नहीं पड़ी है इस बार हम अध्यक्ष के रूप में एक ऐसी नारी को देखेंगे जिसे लोगों ने भारी मतों से पंचायत के लिए चुना है उनका ये प्रभाव साब गाहिर है मैं स्रीमती कजली बेन का नाम तालुका रख्ष के लिए खोशित करता हूँ कि इच्छी जाती के लोगों को हम प्रतिनिथित्व नहीं देते ये बात कितनी खोखली है इसके ये साबित होता है मैं जूट नहीं बोलूँगा हमारी पार्टी की तरफ से मेरा नाम अध्धक्ष के रूप में निश्चित हुआ था फिर भी चाचा जी को प्रतिनिथित्व मिलना चाहिए मैं कजली बेन राठोड के नाम को अनुमोधन देता हूँ और उन्हें बधाई भी देता हूँ कर देता हुआ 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 है हुआ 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 है नमस्ते बचु भाई मैं तुम्हें कल पंजयत की सब बातें बताता हूं तो जैसे ही मैंने कजली जी का नाम लिया ना लेकिन चाचा उन्होंने तो कहा कि मैं अपनी गल्पी मानता हुआ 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 है अरे गिरगिट की तरह रंग बदलता हुआ है तुम क्या समझति हो उसे अपनी गलती का एक्सास हुआ होगा बिल्कुल नहीं उसे लगा अगर तुम जीद गई तो उसे बहुमत नहीं मिलेगा अरे बहुमत तो क्या खुद उसे उसकी पार्टी का भी एक बोट नहीं मिलेगा इसलिए ये सब नाटक है राजनीती के रंग धीरे-धीरे समझ जाएगी अब तू छेड़ा थाप कि आपकी अध्यक्ष की कुर्सी चली गई कि फिर भी आप फुश है कि राजनीती तैरे राजनीती कहते इसे तुम्हें क्या लगता है तुम्हें यह अनपड़ और और अवरत काम कर पाएगी तो पुब्लिक सिंपती हमें भी एक बात और दूसरी बात यह है कि जब तक हो कांच का करोना बैठा है ना उस कुरसी पर बैती गंगा में हाथ धोले अपने है कर दिंग कंट्रेक्टर रतनलाले उसको बुलाओ एना च्छिडा सामने बुलाया है जै आओ कजली तुम यहाँ मेरी ज़क्ति यह है नहीं बेटी तुम्हारी जगा यह नहीं तुम्हारी जगा यह है कि यह मैंनी कि इतने बड़े लगों के सामने मैं नहीं बहां केसे लखेंगी बेटी उठो बैठा तुम अपने कुर्सी पर अरे कुछ देखीगा तो अच्छा कोवे को सोने के पंख लागा दिये और कहे ना च्मोर की तरो मैं मिधी मिधी धून सुनाता हूँ वाव मदारी जी जी यह समय नहीं पर अध्यक्ष मोहद है हमारे लाटी सेथ एकसो तेज गाव में से पच्छतर गाव में तुए बनाने का कॉंट्रेक्ट रतनलाल एंड कंपनी को जिया गया काम तो अभी तक पुरा नहीं हुआ लेकिन मेरे पास सबूत है काम किये बगएर है आपने एक लाख रुपए का धनादेश उसे पास करवाया नहीं उसे पूरे पैसे क्यूं दिये गए इस बात की इंक्वाइरी होनी चाहिए मैं आपसे जवाब चाता हूँ देखिए वो तो पेशगी के पैसे थे और कुवे बनाने का कॉंट्राक्ट तो पहले वाले पंचायच के सबस्यों ने ही दे दिया था पेशगी तो पहले ले चुका था यह राव उसका नंबर क्या है 840047-887-1995 देखिए मुझे इस बारे में कुछ पता नहीं है मुझे तो जैसा कहा गया वैसा मैंने किया जैसा कहा पैसे कैसे हो सकता है जैसे तो मुझे उसे बात तो पूरी कर ले ने दीजिए मैं सच कहती हूं मुझे इस बारे में कुछ नहीं मालूं मैं सेकेदर से बात करूंगी उससे क्या होगा चाचा से कहो बात करें चाचा से पूछो कितने मिलें एक लाग में से कितने ही जितने चड़ा वो पट्राट बात करें चलो है युझात तो लुघ कर दो लुटारोंगे विए। मेरी जगह यही है जजाचा यही है मेरी जगह अब रोने से क्या होगा मैं नहीं सबाल सकती है यह सब मेरी सबच के बाहर है बेटी यह राजनीती है यहां कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है तुम अभी नहीं हो इसलिए छेड़ा उठा रहा है वो तुमें दिखाना चाहता है कि तुम इस कुरसी के लायक नहीं हो इसलिए उठो और बैठो इस कुरसी पर तालुका पंचायत का अध्यक्स होना बहुत बड़े ओर्दे की बात है तुम्हें जहां एक और छेडा जैसे विर्यूधियों का सामना करना है वहां पंचायत के लिए अपना उस्तरदायत भी निभाना है व्लॉक डेवलेमेंट के अफ्सरों से मिलके अपने प्रांत की उन् मैं नहीं कर सकूंगी तुम समझती नहीं हूं अगर मैं अर्जक्ष बन गया तो हमारे दस्पूर्ट तो अवश्न मिल जाएंगी लेकिन भाहुमत के लिए काफी नहीं है तुम्हें धिरेश रखना चाहिए कजिए जचाब मैं तो सोच रही थी अपने गाहों में पाट्श में शिक्षित करवाऊंगी तरह गाहों शिक्षित हो जाएगा अपने अपने गाहों से हाइवे तक का रास्ता पक्का बनवाऊंगी तो यह सब अच्छे काम है ना तो तो फिर अधिक्ष बनकर भी इस सब काम मैं क्यों नहीं कर पा रही है व्यवस्था हमारी व्यवस्था जो बातें जरूरी हैं होना ही चाहिए ऐसा लगता है को खुद कभी मत करना है विपक्ट से करवाले नहीं उन्हें ये करने के लिए मजबूर करना है इसके लिए सबसे पहले इन बातों का विरोध करो तुमने विरोध किया तो बाकी व्यवस्था करने गए तुम्हारा हर सपना दूरा होगा मुनना अब सात्री में है न हम तो इसके बाद राइश कुल तो तालुका में है तो लिए अगया पढ़ा तो आगे इसको पढ़ाने की कोई जरूरत नहीं बस कही काम पर लगा जो ईसे और और तु तु क्या चाहती है मैं तो चाहती हूं कि यख अगय पढ़े लुगन तु तो पंचायत की सदज्य है तू चाहें तो हो सकता है तो तक घण. है अगर अगले साल तक हाई-स्कूल चाहिए तो शच्छेडा आपकर ले अज़िए अज़िए चाचा इक वाट जितनी जल्दी हो सके हमें चीक करवाना होगा तरह इसमें गिर के तो किसी की भी जान जा सकती है हाँ तुम्हारा खेना बिल्कुल सच है चुला बेटी मुझेटला शॉर्य को सब्सक्राइब चुला कि खुड़ा सभी तुम्हारे बारे में लाब कर दी। मुझे लगता है कि और 48 गाउं में भी कोई बनाने की जरूरत है हम निवीदा मांग रहे हैं लेकिन इस बार मैं चाहते हुए भी तुम्हें ठेका नहीं दे सकती क्यों तुम्हारे खिलाब इतनी शिकायते आई हैं मेरे पास कि समझ में नहीं आता क्या करें कैसी शिकायत है मैं और सरिता मिलकर गाउं की कुछ औरतों के साथ कोई की जाच के लिए गये थे उस कोई की हालत तो ऐसी है कि उसमें से पानी निकालना तो एक तरफ और धड़े के साथ ही कोई के अंदर गिर के मर जाए यह देखो छेडा जी ने भी काया है कि तीस फूट की जगे 16 खुट की खुदाय की गई है कुए का बान 14 इंच की जगे 9 इंच है लेचे तक पानी ही नहीं है पानी निकालने के लिए कोई सुवीदा ही नहीं हो अब ऐसे कुए कित काम के अब अध्यक्ष होने के नाते इस शिकायत पर मुझे कुछ तो कदम उठाने ही होंगे न इसका नाम ठेकेदार की सुची से निकाल दो ने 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 आपको कुछ गलत वेमीं होई है दिखे अभी तक काम कहा पूरा हुआ है दिकिन पूरे काम के पैसेसा तू पहले ले चुका है ना दिखे वो यदा के कहने पर क्या पाया जेडा नहीं? उसीने कहा था कि आपको पेश्की के बारे में कुछ पता नहीं होगा और तू पुरा बिल दे दे और ले तवक्खे दे कि पेश्की के पैसे ले रहा हूं नहीं नहीं छेडा जी आसा नहीं कह सकते अरे ऐसा ही हुआ है मैं सच कह रहा हूं अच्छा ठीक है लेकिन अब तुम्हीं बताओ हम क्या करें देखिये मैं एक मेहने के अंदर सारा काम पूरा कर दूँगा पक्का हाँ जी ठीक है लेकिन एक बात का ध्यान रखना रतनलाग अगर मैं अपने घर के लिए स्कुवे से पानी निकालते वक्त मर सकती हूं तो किसी दूसरी औरत को कैसे मौत के मूँ में धखिल दो जो कुवा किसी भी दूसरी औरत के लिए मौत बन जाए बैसे काम की किसी भी कागजाद पर मैं दस्तकत नहीं कर सकती समझ गये? जो सुविधा हमारे फाइदे की ना हो वो सुविधा एक खंधर बन जाती है उससे सबका नाम बदनाम होता है अगर आप ये देखें कि हमारा नाम बदनाम ना हो तो उसमें आपका भी फाइदा है मैं पक्का समझ गये जी अच्छा मैं चलता हूँ और एक? आजी हमारे गाउं की पाच्छाला पर एक मंजिल और बढ़ानी है उसका खर्चा क्या आएगा? अरे आप पैसे की सिंता क्यों कर रहे है? देखें इस नेक काम के लिए मेरी तरफ से चंदा समझ लीजिए अच्छा मैं चलो? चलिए एक कलती करदी तुने बेटी है अगर इसने छेडा को शिकायत के बारे में बता दिया तो कोई बात नहीं चाचा छेडा बहुत अच्छी तरह जानता है कि ये सब सच है और ये शिकायत से तो कभी भी लिखित बन सकती है ओ छेडा साब मैं तो बर्बाद हो गया हूँ उस औरत की वज़े से शान्त हो जाओ रदरलाल अगर शान्त हो जाओ उत्तेजना स्वास्ते के लिए रहानिकारत है छेडा साब बात उत्तेजना के नहीं है तुम्हारे कहने पर मैं वहां काम पर आदा तुमने जितना मांगा उसना तुमको पहुचा ता रहा और नतीजा क्या निकला वो कुए मुझे बिल्से बनाने पड़ रहे है तो मतला कहें कुछ भी नहीं और जानतो उसकी स्कूल के बिल्दिंग भी मुझे बनानी है प्रीमे यहां मेरी जेब को इतनी बड़ी कैची लग रहे है आप वोलते हैं बहुत बड़ी खुश ख़बर है राजनिटी एक और एक दो ग्यारा क्यारा कड़के कैसे उस वारत का लक्षा उतारताओंगे तो सिर्फ बोजरा स्कूल का काम चाले बढ़ाओंगे और पैसे दुगने दिलवा दूंगा जरा उस कुर्सी से नीचे तो उतारने तो सुन तो लेया होगा तुमने अपनी दिवराने का कहना अब उसे फ़न समझाएगा कि इस बहस में कुवा सुख गया तो क्या फाइदा होगा इसलिए कोई का इस्तमाल शुरू कर देना चाहिए वरना कोई से हाथ दो बेठ होगे तुम्हारी मेम साब की समझ में तो ये बात की सबदड़ता हूँ उसके तो आगे पीचले को है नहीं basics तुम तो बाल बच्चे वाली हो भविश्य केओ में सोच्यों बोविश्य के बारे में देखो रतनलाल सवाल पैसे का नहीं है पानी का है जो पूरे गाउं से तालुक रखता है, तो पैसे की बातों में बहका कर मुझे घसीतने की कोशिश मत करो तुम, तुम क्या सोचते हो, तुम्हारे कहने से मैं कजली के खिलाफ हो जाऊंगी, घर में आग लगाना चाहते हो, एक बात कान खोल कर सुन लो, अगर कजल मेरे परिवार की सद्दक से ना भी होती न, तो भी मैं तुम्हारी ये बात नहीं मालती, समझें? अध्यक्ष महदया, हमारे गाउं मोर्किपूर में सात्वी तक ही स्कूल है, और नहीं हाल आसपास के गाउं का भी है, तो मेरी ये बिन्ती है कि इस स्कूल को दस्मी तक कर दिया जाए, ताकि हमारे गाउं और आसपास के गाउं के बच्चे है स्कूल कर पढ़ सके, नहीं इस प्रस्ताओं के समर्धन में कितने लोग है तो प्रस्ताओं चर्चा के लिए मन्जूर करते हैं अध्यक्स महोद्या मैं इसका विरोध करता हूँ यह दर्खवास चाहिए इसमें कोई शक नहीं है लेकिन अगर हर गाउं की पंचायत अपने लिए स्कूल की मांग करेगी तो हमारा निधी तो इसी में खत्म हो जाएगा मोतिपूर से तालुका का रास्ता सिर्फ दो घंते का है और वहां बसे भी चलते हैं अगर जिने सच्मुच शिक्षा की आवश्यक्ता है तो यात्रा कर सकते हैं पंचायत के पास और भी कई महत्मूनकार है करने को यह तो विरोध हो गया इसके समर्थन में मैं कहना चाहता हूँ कहिए चाचा जी कुछ कहें है और हम कुछ बोले अच्छा नहीं लगता है पिर भी यूही सही विपक्ष में जो बैठे हैं भुजर्ग पंचाय सदस्यप चाचा जी से मैं बिलकुल सहमात नहीं हूँ चाचा जी ठीक कहते हैं दो घंटे का रास्ता है असल में चार घंटे लगते हैं चाचा जी ये भूल रहे हैं कि यहां का ज्यादातर इलाका अधिवाशी है जिनका गुजरा सिर्फ खेती पे हैं उस काम के लिए बच्चों के भी जरूरत होती है स्कूल नजदिक हो तो ज्यादा बच्चे पढ़ सकते हैं मैं तो कहता हूँ हर दस गाउं के लिए एक स्कूल होना जुर्वी है क्यों न हम इसकी शुरुवात मोतिपूर से करें कि इसकी समर्थन में कितने लोग हैं प्रस्ताव वन्जूर करते हैं आगे की कारवाही के लिए समीती में उप्सी जाएगी अजूर अटनल नमस्ते नमस्ते कजली बेन कि इसकी सब्सार के क्या है कंशूर हो गया है प्रोड़ी शप्रोड़ी की जात झाल अरे बेटा तजली अब बैठो जो तुम कर रही हो वो बूरा है यह इसकी जरुरत नहीं ऐसा नहीं कहूंगा मैं मैं भी चार बार सरपंज रह चुका हूं तुम्हें गर की तरफ भी ध्यान देना चाहिए अब यह अकेली रेजनी कितना काम करें उसे करना क्या पड़ता है है का काम ही ना खेत का काम तो मैं ही संबालती हूं तो देखो अब्जेक्स आइब आके क्या खेत संबाल दिया रहे तो परसो परसो मैं वा गया था तुम्हें छोड़कर सभी थे चाचा ने फॉरन मिटिंग के लिए बुलाया था और खेत में कुछ हो जाता तो तो बाकी इसे छोड़ दो अब कल कहा थी जरा पूछो इसे मुझ पर नजर रखने जाते ही हो तो दूसरा सारा काम क्यों नहीं सबाल लेते देखा बापू देख लिया नतीजा और सिर्पर चड़ाओ इसे अरे मैं तो कहता हूं वापस बेदो इसे चुप चाप बैच इतना बड़ा एक कर सके मैं मरने ही अब ही तर बेटा कजली कि तू केड़ की तरफ विध्यान के अब पंचायद की जो भी मीटिंग होगी सिर्फ एक दिन की होगी इसके अलावाद तू पंचायत का कोई काम नहीं करेगी चाचा से मैं बात कर दूँगा ठीक है ठीक है प्रफू को बोलते हैं अरे आई एक अजिजी आई क्या लेंगे आप वैठिये जी वो मैं आपसे अकेले में बात करना चाहती हूं जरा आप मैं लोग आप से रहा हुआ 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 कर्सों स्कूल देखने सरकारी अफसर आ रहे हैं चाचा तो है नहीं वो पार्टी के काम से बाहर गये हैं मैं चाहती हूं कि आप उनके साथ रहें मैं उन्हें संभाल नहीं पाऊंगी अब लब काम हम करें और फाएदा आपकी पार्टी को हो रस्ताव तो आप इकी पाटी से आया थाना वो क्यों आया था मुझे मालूम नहीं ऐसा मत समझे अगर प्रस्ताव हमारी तरफ से था तो समिती में हमारा एक भी आद्मी क्यों नहीं देखिए मैं स्कूल के लिए करेंगे या नहीं अगर आप जैसे बड़े लोग ऐसा करेंगे तो पंचायतों के नए सजस्थियों पर इसका क्या असर होगा यह सब बाते चाचा को तब ही आप नहीं आए जब हमारे हाथ में सप्ता थी और वे विपक्ष में थे हाँ हम जबक्ष में हैं कजली जी हमारा काम है तुमारे काम में टांग आड़ाना और वो हम अच्छी तरह करेंगे कल मैं कहने वाला था अब सुनती जाओ मैं अविश्वास प्रस्ताव ला रहा हूं तुम पर किस बात के लिए रतनलाल से गैर कानुनी तौर पर चंडा लेने के लिए किस ने लिया तुमने तुमने स्कूल के लिए जब लोग हमें चुनते हैं तो एक विश्वास के साथ चुनते हैं कि हम उनके साथ गदर ही न करें लेकिन यहां फुले आम विश्वास को पैरो तले कुछ चला जाता है कोई बनाने का काम दिया जाता है तो उसमें हजारों रुपए का गबन कर लेते हैं और तो और बगैर कोई निवेदा लिए स्कुल बनाने का कॉंट्राक्ट भी बिल्डर को दिया जाता है यह रावनराद चल रहे हैं अपनी मनमानी चल रही है हम इसके खिलाब हवाज उठाएंगे हमें यह शासन मंदूर नहीं है हम हम इस तालुका पंचाइब के अध्यक्ष के खिलाब अविश्वास प्रस्ताव रख रहे हैं देखो रत्वा मैं तुम्हारा भुजूर्ग हूँ और तुम्हारे पिता का मित्र भी तुम मुझे चाचा कहते हैं न तो कि मैं तुम्हारी पत्ले को कुछ ऐसा करने दूगा जो सही नहीं है तुम्हें नहीं मालूम कि कजली आज हमारे इलाके की कितनी महत्पूर्ण व्रक्ति है तालुका पंचायत का अध्यक्ष होना कितनी जिम्मेदारी का काम है वो आज अपने गौण के प्रती तालुका पंचायत के प्रती और जिल्हा परिशत के प्रती अपना उत्तरदाईत बखू भी निभा रही है तुम्हें तो उस पर घर्ब होना चाहिए चलो कजली हमें देर हो रही है कजली की कश्टी ने पाया अपना किनारा जल में भी और जोच्ती रही है पर तजली कारी कारी नारी निर्बलन जहीं है चक्ड में शक्ती तरूपा ब्लाए इनारी शस्तित रूपा है नारी हम आपके विस्कास क्रताओं का पूरा समझें और हम अद्मेश्पद की कुछी पर फिर छिला जी को ही देखें और अब वो क्या आए माननी हैं सभी सबासद से आप में से जो लोग ये मानते हैं कि मैं एक सामान्या और अशिक्षित और अब अपने इस पर के लिए लायक नहीं हूँ तो उन लोगों से मेरा एक सवाल है कि सामान्या और अशिक्षित तुम्हें पहले से ही थी तो फिर आपने मुझे इस अद्दक्ष्पद के लिए क्यों यह क्यों यह राजनिती यह कोरम इन शब्दों का मतलब समझाया राज शबकि मैं सब कुछ समझने लगी हूँ और इस अविश्वास पैदा हो गया जब मुझे अपने आप में विश्वास नहीं था तब आप महानुभाव ने मुझे में विश्वास रखकर यह पद पर ने उपकिया पर अब जबकि मुझे विश्वास है कि मैं इस पद पर रहकर लोगों के हिद के लिए कुछ कर सकती हूँ जिसमें मेरा अपना कोई नीजी स्वार्थ नहीं है तब आप लोगों में अविश्वास पैदा हो गया चलिए यही सही हटा दीजे मुझे इस पद से पर क्या मेरे हटने से आपका विश्वास टिक पाएगा देखिए जितनी मेरी सोच है जितना मैं समझ पाई हूँ उसी को आपके सामने रखती हूँ कि हो सके तो लोगों का भला किसमें है यह सोची है और अगर आप लोगों को यह लगता है कि मैं अपने नीजी स्वार्थ क लेकिन क्या मेरे हटने से आपकी जीत वो पाएगी अनसुनिये नहीं रहेगी दाहार अब गुंजेगी इस से अधीत बन जाएगी फिर ना कभी थमेगी धर ना साधर स्विकार करना अब ये नहीं रुकेगी बागिनी बन कर घूम रही है शक्ति स्वरूपा है नारी बागिनी पीने नहार सुनकर कमपित है दुनिया सारी